कार्य करने से पहले सोचना बुद्धिमानी है, कार्य करते हुए सोचना सतर्कता है, परंतु कार्य करने के बाद सोचना तो मूर्खता है। क्योंकि कार्य जब हम करने जा रहे हैं उससे पहले अगर हम सोच विचार कर उस कार्य को करेंगे तो वह कार्य बहुत सही ढंग से सकारात्मक दिशा में और हम जैसा चाहते हैं वैसा होगा। वहीं कार्य करते समय सोचना हमें सतर्कता सिखाता है, जिससे उस कार्य में किसी भी प्रकार की गलती या लापरवाही की गुंजाइश न रहे। परंतु यदि कार्य हो गया उसके पश्चात हम कुछ भी सोचेंगे तो उस सोच का कोई महत्व नहीं निकलेगा, क्योंकि वो कार्य हो चुका है। इसीलिए हमेशा किसी भी कार्य को करने से पहले उसके बारे में पूरी सोच विचार करके ही उस कार्य को करें और कार्य में सतर्कता रखें, न कि कार्य के बाद सोचें। नमस्कार, मैं nidhi shrimali आपके अपने इस YouTube channel में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने 16 मई गुरुवार का दैनिक राशिफल लेकर उपस्थित हुई हूँ। सबसे पहले आते हैं आज के पंचांग पर। तो वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि आज है, जो कि प्रातःकाल छह बजकर बाईस मिनट तक रहेगी। उसके बाद नवमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। मघा नक्षत्र भी आज ही के दिन आ रहा है, जो कि शाम छह बजकर चौदह मिनट तक रहेगा। उसके बाद पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा आज सिंह राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। व्याघात योग आज के दिन बन रहा है। शुभ समय जिसे हम गुलिक काल के नाम से जानते हैं, उसका टाइम पीरियड सुबह नौ बजे से लेकर दस बजकर तीस मिनट तक रहेगा। वहीं राहु काल का समय दोपहर एक बज के तीस मिनट से तीन बजे तक रहेगा। दिशा शूल आज दक्षिण दिशा में रहेगा। यदि इस दिशा में यात्रा करना आवश्यक हो तो दही खाकर आप इस दिशा में यात्रा कर सकते हैं। आजकल के युवक युवतियां हमेशा प्रेम विवाह करना चाहते हैं। अपने प्रेम को विवाह की स्वीकृति के लिए वे परिवार की मंजूरी चाहते हैं, कुछ ऐसे उपाय चाहते हैं जिससे उनके प्रेम को विवाह की स्वीकृति मिल जाए, प्रेम के द्वारा भी और परिवार के द्वारा भी। तो यदि आप भी प्रेम विवाह में सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुछ विशेष उपाय जिनको आपको अपनी राशि के अनुसार करना है। तो इन उपायों को जानने के लिए वीडियो के अंत तक आप मेरे साथ बने रह सकते हैं। शुरुआत करते हैं प्रथम राशि यानी मेष राशि से। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन पांचवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन संतान की तरफ से शुभ समाचारों से भरा रहेगा। इस समय विद्यार्थी वर्ग को सोच समझकर कदम उठाने चाहिए। आपका एक उठाया हुआ कदम आपके आने वाले भविष्य को तय करेगा, इसीलिए जल्दबाजी में या भावुकतावश अपने मित्रों की संगति से कोई भी कदम न उठाएं। अपने घर के बड़ों का मार्गदर्शन लें, उसके बाद आगे बढ़ें।
इस समय आप वर्क प्लेस पर कोई बड़ी उपलब्धि हासिल कर सकेंगे। विवाह योग्य हो चुके हैं तो आज के दिन शादी सगाई जैसे न्योते आपको प्राप्त हो सकते हैं। प्रेम विवाह को सफल बनाए रखने के लिए आपको नित्य सूर्य को जल चढ़ाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ अंक रहेगा दो। अब आते हैं वृषभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन चौथे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके सुखों में वृद्धि करेगा। आपके कार्य फटाफट से होते हुए दिखाई देंगे। बल और पराक्रम में वृद्धि होगी। छोटे भाई बहनों से आपको मॉरली सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई देगा। आज के दिन प्रॉपर्टी से संबंधित विवाद भी खत्म हो जाएंगे। प्रॉपर्टी के क्रय विक्रय में आ रही बाधाएं दूर होगी। प्रेम विवाह को सफल बनाने के लिए आपको मंगलवार का उपवास रखना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा काला, शुभ अंक रहेगा चार। अब आते हैं मिथुन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन तीसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन आपके पराक्रम में वृद्धि होगी। इस समय आप कुटुंब में मान सम्मान प्राप्त करेंगे। वाणी से आज आप सबको मोहित करते हुए नजर आएंगे। आज आप जो भी कार्य अपने हाथ में लेंगे उसमें निश्चित तौर पर आपको सफलता प्राप्त होगी। घर के बड़े आपके साथ खड़े दिखाई देंगे। चांदी और सफ़ेद रंग का अगर आप प्रयोग करेंगे तो प्रेम विवाह में आ रही बाधा दूर होगी। आपका शुभ रंग रहेगा हरा, शुभ अंक रहेगा छः। अब आते हैं कर्क राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दूसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन बिना सोचे समझे कोई भी डिसीजन लेने से बचें। हर कार्य को सोच समझ कर करेंगे तो वे कार्य द्रुत गति से संपन्न होते हुए दिखाई देंगे। एक योजना बनाकर आपको तय रणनीति के साथ आज के दिन आगे बढ़ना होगा, तभी आप अपने लक्ष्य को प्राप्त कर पाएंगे। आज का दिन आपके विवाह में आ रही बाधाओं को दूर कर देगा। प्रेम विवाह को सफल बनाने के लिए आपको शनि मंत्र का जाप करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा सफेद, शुभ अंक रहेगा आठ। अब आते हैं सिंह राशि पर। आपकी राशि में आज के दिन चंद्रमा गोचर भ्रमण करेंगे। अनर्गल खर्चे आज आप खत्म करते हुए दिखाई देंगे, यानी बहुत तरीके से सिस्टमैटिकली आप अपने बजट को निर्धारित करेंगे, जिससे आर्थिक स्थिति उन्नत होगी। आज के दिन जो सरकारी नौकरियों में उनको प्रमोशन या इंक्रीमेंट मिलने के योग बन रहे हैं। अधिकारियों के द्वारा आपको एप्रिसिएशन मिलेगा। कोई कार्यों के लिए, सराहनीय कार्यों के लिए आपको सम्मानित किया जा सकता है। प्रेम विवाह को सफल बनाने के लिए आपको नीले रंग का प्रयोग करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं कन्या राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन बारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। खर्च की स्थितियां अधिक हो सकती है। आकस्मिक धन लाभ आज आपको अधिक देखने को मिलेगा। आज के दिन आप जो भी कार्य अपने हाथ में लेंगे उसमें आप जरूर सफलता हासिल करेंगे, पर ईमानदारी के रास्ते पर चलकर आपको कार्य करने होंगे, वरना नौकरी पर आंच आ सकती है। आज के दिन झूठे आरोपों से भी बचना होगा। अपने आंख नाक कान खुले रखें, सतर्क होकर अपने कार्यों को करने का प्रयास करें। घर में मांगलिक कार्यक्रमों की रूपरेखा रखी जाएगी। प्रेम को विवाह की स्वीकृति मिलने के लिए और विवाह में परिणित करने के लिए शनि मंत्र का जाप करें। आपका शुभ रंग रहेगा हल्का नीला, शुभ अंक रहेगा तीन। अब आते हैं तुला राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन ग्यारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आकस्मिक धन लाभ की परिस्थितियां आपके जीवन में बढ़ाता हुआ दिखाई देगा। आज के दिन योजनाबद्ध तरीके से किए गए कार्यों का विशेष लाभ भी प्राप्त होगा। हालांकि करियर में कुछ बाधाएं आ सकती है, पर उसके बावजूद रिजल्ट आपके पक्ष में ही जाएंगे। आज के दिन विदेशों से आपको शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। प्रेम विवाह को सफल बनाने के लिए आपको हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा पीला, शुभ अंक रहेगा पाँच। अब आते हैं वृश्चिक राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दसवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन आप काम की अधिकता की वजह से थकान और कमजोरी का अनुभव कर सकते हैं। थोड़ा सा अपना विशेष रूप से ध्यान रखें। हालांकि काम में सफलता जरूर प्राप्त होगी। अधिकारी आपके कार्यों से, आपकी मेहनत से प्रसन्नचित नजर आएंगे। वहीं जो बिजनेस कर रहे हैं उनको आज के दिन कोई बड़ा और नया प्रोजेक्ट मिल सकता है। आपके प्रोजेक्ट में आपको अपने पिता की सहायता, अपने घर के बड़ों की सहायता जरूर प्राप्त होगी। आपके प्रतिद्वंदी समाप्त हो जाएंगे। आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस आज के दिन देखने लायक रहेगा। शुक्र के मंत्र और हल्की सुगंध का आपको नियमित रूप से प्रयोग करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा भूरा, शुभ अंक रहेगा सात। अब आते हैं धनु राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन नवम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज का दिन आपके लिए बहुत ही भाग्यवर्धक रहेगा। कार्य द्रुत गति से संपन्न होंगे। यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। अधूरे पड़े हुए कार्यों में विशेष सफलता आज के दिन आप प्राप्त करते हुए दिखाई देंगे। आध्यात्मिक कार्यों में आपका मन विशेष रूप से लगेगा। तांबा आपको धारण करना चाहिए और गुलाबी रंग का प्रयोग करें, गुड़ खाएं। आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ अंक रहेगा नौ। अब आते हैं मकर राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन अष्टम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। यात्राएं करते समय सावधानी रखें। जीवन साथी का मॉरली सपोर्ट आज के दिन आपको अपने प्रत्येक कार्य में देखने को मिलेगा। वहीं व्यापारिक वर्ग कोई विशेष काम से यात्रा कर सकते हैं और जो यात्रा करेंगे वो उद्देश्यपूर्ण रहेगी। आज के दिन आपको कोई भी रिस्क नहीं लेनी चाहिए। कोई भी कार्य करें तो सावधानी से और गुप्त रूप से करें, तभी उस कार्य में सफलता मिलेगी। चांदी आपको धारण करनी चाहिए और शिव उपासना जरूर करें। आपका शुभ रंग रहेगा लाल, शुभ अंक रहेगा दो। अब आते हैं कुंभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन सप्तम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके सेल्फ कॉन्फिडेंस को बढ़ाएगा। वहीं आपकी मेहनत रंग लाएगी। आप अपनी मेहनत से बहुत अच्छा फल प्राप्त करते हुए दिखाई देंगे। हालांकि किसी रिश्तेदार के साथ आज के दिन अनबन हो सकती है। थोड़ा सा वाणी पर संयम और क्रोध पर नियंत्रण रखना सीखें। आज के दिन सुखों में वृद्धि होगी। भूमि, भवन, वाहन जैसे सुखों से भरपूर रहेंगे। वहीं आज के दिन सरकारी कार्यों में आ रही बाधाएं भी दूर हो जाएगी। सूर्य को जल अर्पित करें और रविवार का उपवास करें। आपका शुभ रंग रहेगा जामुनी, शुभ अंक रहेगा छह। अब आते हैं मीन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन छठे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से आपको मुक्ति दिलवाएगा। विशेष धन लाभ की परिस्थितियां आपको अपने जीवन में देखने को मिलेगी। बस आज के दिन आप सावधानी ये रखें कि क्रोध और आवेश में आकर किसी से झगड़ा न करें, नहीं किसी को कोई भी ऊपर नीचे बात या शब्दों का प्रयोग करें, वरना बने बनाए काम बिगड़ सकते हैं, सफलता विफलता में बदल सकती है। आज के दिन पार्टनरशिप खंडित हो सकती है, इसीलिए आप अपनी पार्टनरशिप का विशेष रूप से ध्यान रखें। शिव उपासना करें और पूर्णिमा का उपवास जरूर करें। आपका शुभ रंग रहेगा नारंगी, शुभ अंक रहेगा एक। तो ये है 16 मई गुरुवार का दैनिक राशिफल। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा nidhi shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्पदोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें आठ नौ पाँच पाँच छः पाँच आठ तीन छः दो।